हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? सो I hope आप सब बहुत अच्छे हैं और अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से कर रहे हैं। पिछले लेक्चर में हमने इंडस्ट्रियल रिलेशन के 20 क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए और रिमेनिंग क्वेश्चंस को आज हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। तो एक शॉर्ट लेक्चर रहेगा जिसमें हम 20 क्वेश्चंस को कवर करेंगे। इससे पहले इंडस्ट्रियल रिलेशन के 19 लेक्चर्स आपको मिलेंगे, जिसमें 18, एक्चुअली 19 नहीं पता है कितने लेक्चर्स होंगे आपके, 21 लेक्चर्स आपको मिलेंगे, जिसमें 18 लेक्चर्स तो आपका पूरा इंडस्ट्रियल रिलेशन के ऊपर है, ठीक है। और यहाँ पर एक MCQ सेशन है, एक पीवाईक्यू सेशन है, और इससे पहले रिमेनिंग जो मतलब इससे पिछले 20 क्वेश्चंस जो होंगे उसका भी एक MCQ सेशन मैंने ऐड किया है। मतलब part-1 इसको अगर ले लें तो ये वाला क्या हो जाएगा आपका Part-2 हो जाएगा। 18 लेक्चर्स ये हो गए, ठीक है। सो यहाँ पर आपके अराउंड 21 लेक्चर्स में और 22 एक्चुअली 22 पूरे के पूरे लेक्चर में आपका जो है इंडस्ट्रियल रिलेशन को यहाँ पे हमने कवर कराया है, ठीक है, समझ आया। सो 22 लेक्चर्स हैं जिसमें आपका इंडस्ट्रियल रिलेशन पूरा का पूरा कवर हो गया है। ये आपका लास्ट लेक्चर है और आपकी पीवाईक्यू का सेशन भी मैंने ले लिया, मैंने आपको प्रैक्टिस सेट भी करा दिया, ठीक है। साथ ही साथ मैंने जो टॉपिक्स कराए थे उसमें भी मैंने आपको कुछ ना कुछ MCQs कराए हुए हैं, है ना। और डिटेल में तो मैंने आपको हर एक टॉपिक को पढ़ा दिया है, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ कि आपने हर एक चीज़ को अच्छे से कवर कर लिया है और अच्छे से रिवाइज कर लिया है, ठीक है। सो बिल्कुल भी I hope आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं है और अच्छे से आप पढ़ाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ क्वेश्चंस कर लिए थे, 20 क्वेश्चंस हमने कर लिए थे और उसके आगे की क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। शॉर्ट लेक्चर रहेगा और इसमें हम 20 क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है। चलिए 20 क्वेश्चंस हो गए थे और रिमेनिंग क्वेश्चंस को हम आगे कवर करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर 21 से हमें आज स्टार्ट करना है। Question number 21, the trusteeship approach to industrial relation was advocated by. Trusteeship approach किसने दी थी? हमने पिछले लेक्चर में भी इस टाइप का क्वेश्चन देखा था। देखो बच्चों, जो भी अप्रोचेस हमने पढ़ी है ना, वहां से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा चांसेस हैं इस बार पूछे जाएं, क्योंकि पिछले पेपर में आपको अप्रोचेस से कोई क्वेश्चन नहीं पूछे थे, है ना। जो भी क्वेश्चन पूछे थे वो ज़्यादातर किससे थे? कलेक्टिव बार्गेनिंग से थे, आईएलओ से थे, है ना, डिस्प्यूट्स के मैकेनिज्म से थे, ठीक है, इन सबसे थे, वर्कर्स पार्टिसिपेशन से थे, है ना। इसीलिए अब जो टॉपिक्स नहीं पूछे गए ना उनको भाई बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लो, क्योंकि चांसेस हैं कि वो ये वाले क्वेश्चन से टॉपिक ना लेकर, मतलब थोड़े बहुत तो लेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पर हो सकता है बाकी टॉपिक्स को भी वो कंसिडर कर ले, ठीक है ना। सो जैसे अप्रोचेज हैं आपके, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा। तो ट्रस्टीशिप अप्रोच जो है वो क्या है, ये महात्मा गांधी जी ने दी थी। मैंने कहा था जो अच्छी अच्छी बातें वो किसने की थी, महात्मा गांधी जी ने की थी। कार्ल मार्क्स ने क्या कहा था, कार्ल मार्क्स ने कहा था कि जो भी आपकी यूनियन होती है ये एक पॉलिटिकल अप्रोच है। पॉलिटिकल मतलब यूनियन या फिर स्ट्राइक्स कह लें, ये सारी की सारी चीज़ें पॉलिटिकल नज़रिए से देखी जाती हैं, इन सब में कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स होती है, ठीक है। इस तरीके से हमने बात की। और कई और भी अप्रोचेज हैं, ठीक है ना, आपको अगर इधर उधर से मिले तो आप कर लीजिएगा, बट मुझे लगता है कि जितनी करवाई हुई है that is more than sufficient और वो काफ़ी है आप लोगों के लिए, ठीक है। Next question, question number 22, Which of the following has not been implemented through any legislation at the national level? इनमें से कौन सा इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता एज लेजिस्लेशन इसमें नेशनल लेवल पे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपके पास दिया है joint management council, workers participation in management, recognition of trade unions and none of the above. तो देखो ढंग से अगर आप इसको पढ़ोगे तीनों ही चीज़ें कहीं ना कहीं नेशनल लेवल पे बात कर रही हैं। जॉइंट मैनेजमेंट काउंसिल हम पढ़ते हैं, हमने वर्कर्स पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट पढ़ा, ट्रेड यूनियंस का रिकॉग्निशन पढ़ा, ठीक है ना। सो यहाँ पे नन ऑफ द अबव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर तीनों ही क्या है, नेशनल लेवल पर लेजिस्लेशन है जिनको इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next is question number 23। Question number 23 में बोला the composition of which of the following is similar to the structure of ILO। भाई आईएलओ में हमने तीन चीज़ें पढ़ी हैं, है ना। हमने इसका स्ट्रक्चर देखा है, हमने इसकी कॉन्फ्रेंस देखी है, हमने इसकी गवर्निंग बॉडी देखी है, ठीक है, ये सब चीज़ें देखी हैं। तो सिमिलर कौन सा है आईएलओ के स्ट्रक्चर के बारे में? आईएलओ की फुल फॉर्म क्या होती है? International labour organisation. तो भाई लेबर को लेबर से मैच कर दो ना, स्टैंडिंग लेबर कमिटी। ये जो कमेटी है रिलेटेड टू किसके लिए बनाई गई है? लेबर्स के लिए, जहाँ पे स्टैंडर्ड काम बताया जाता है कि किस तरीके से होगा, है ना। तो बिल्कुल सिमिलर क्या है इसमें से? क्या कैंटीन मैनेजिंग कमेटी इसके सिमिलर है? बिल्कुल नहीं। सेफ्टी कमेटी, वर्क्स कमेटी नहीं। सो यहाँ पे स्टैंडिंग लेबर कमेटी जो है वो एक सिमिलर स्ट्रक्चर है just like international labour organisation, ठीक है। तो आपका option number B correct answer हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, मज़ा नहीं आ रहा इस कलर में, मज़ा मज़ा नहीं आ रहा। चलो ऑप्शन नंबर ठीक है, नेक्स्ट है question number twenty four, which of the following is not an objective of workers education scheme in India. मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि वर्कर्स को एडुकेट करने के लिए स्कीम बनाई जाती है जिन्हें कहा जाता है वर्कर्स एजुकेशन स्कीम। इसमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है? नॉट। आप क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन में ज़्यादातर नॉट वाला पोर्शन पूछा जा रहा है कि कौन सी इसमें से चीज़ नहीं है, तो स्पेशली फोकस आपको किस पे देना है कि कौन सा नहीं है। तो देखिए, to make workers responsible citizens, worker को रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनाया जाए, बिल्कुल सही। To make them efficient at work, उन्हें काम पर और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जाए, कैपेबल बनाया जाए, बिल्कुल सही। To enable them to earn more, उन्हें इनेबल किया जाए मतलब वो इतने सक्षम हो कि और ज़्यादा अर्न कर सकें। या फिर to make them responsible union members and officers, उन्हें यूनियन का एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर बनाया जाए, एक रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर बनाया जाए, ये भी सही है। कहीं हद तक ऑप्शन सी भी सही है, बट देखिए ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव ये है कि आप बहुत अच्छा कमाएं, उसका ऑब्जेक्टिव होता है कि आपको और ज़्यादा कैपेबल बनाए, है ना, वो आपको सक्षम बनाए कि आप टास्क को परफॉर्म कर सकें, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे to enable them to earn more, ये आपका कोई ऑब्जेक्टिव नहीं माना जाएगा वर्कर्स एजुकेशन स्कीम के तहत। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, समझ आया, clear. Next is question number twenty five, in which type of collective bargaining workers lose something instead of gaining. कौन सी ऐसी कलेक्टिव बार्गेनिंग है जिसमें वर्कर्स कुछ ना कुछ खो देते हैं कुछ गेन करने के लिए, यानी कि आप कुछ ना कुछ कंसेशन कर रहे हैं, लीव कर रहे हैं, ठीक है। सो इसका आपका नाम है कंसेशन बार्गेनिंग। हमने बहुत सारी टाइप की बार्गेनिंग पढ़ी थी, है ना, हमने डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग पढ़ी थी, हमने कोलिएशन बार्गेनिंग पढ़ी थी, हमने प्रोडक्टिव बार्गेनिंग पढ़ी थी, प्रोडक्टिविटी के बेस पे होते हैं प्रोडक्टिविटी, कंसेशन बार्गेनिंग पढ़ी थी, कॉम्प्रो कॉम्प्रोमाइज़ तो हमने उससे पढ़ा था, ठीक है। सो इस तरीके की टाइप्स ऑफ बार्गेनिंग पढ़ी थी। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं बच्चों, इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ना। तो ऐसी कौन सी बार्गेनिंग है जहाँ पे आपने कुछ अर्न करने के लिए कुछ खोया है, दैट इज कंसेशन बार्गेनिंग। ठीक है, समझ आया question number twenty five. Next is question number twenty six, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आईएलओ के बारे में सही नहीं है? अगेन नॉट, भाई नॉट से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं कि कौन सा इनमें से स्टेटमेंट सही नहीं है। Which of the following statement about ILO is not true. ILO क्या है भाई, हमें पता है मैम, आईएलओ का मतलब है इंटरनेशनल लेबर Organisation है ना। <coughs> कब आई थी? 1919 में। कहाँ है इसका हेडक्वार्टर? जिनीवा। कितने मेंबर्स हैं? 187, ठीक है। आईएलओ एक ट्राइपार्टाइट बॉडी है, बिल्कुल सही। इसके अंदर आते हैं आपकी international labour conference, international standard committee और आपकी गवर्निंग बॉडी। स्टैब्लिश हुई थी 1919 में, बिल्कुल सही बात है। आईएलओ कन्वेंशंस बनाई जाती है जो मैंडेटरी है उन कंट्रीज के लिए जो उसे रेटिफाई करते हैं, उसे एक्सेप्ट करते हैं, बिल्कुल सही। आईएलओ सिर्फ और सिर्फ रिकमेंडेशन पास करता है, आईएलओ पासेस ओनली रिकमेंडेशन, सिर्फ रिकमेंडेशन पास करता है। नहीं, this is not true. ILO आपको सजेशंस भी देता है, ठीक है, आपके लिए कन्वेंशंस भी करता है, कॉन्फ्रेंसेस भी करता है, पॉलिसीज भी बनाता है, सिर्फ रिकमेंडेशन नहीं करता, कई ऐसे काम करता है आईएलओ, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है ना। नॉट ट्रू का मतलब क्या है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, clear. Next is question number 27। Out of the following, one of the models is not a dispute settlement under the Industrial Dispute Act 1947. Industrial Dispute Act 1947 में कौन सा मेथड इस्तेमाल नहीं होता है जिससे आप dispute, excuse me, sorry, I am really sorry students. ठीक है, तो मैं क्या कह रही थी, अ, इनमें से कौन सा मेथड, अ, डिस्प्यूट सेटलमेंट के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो कॉन्सिलेशन हमने पढ़ा है, एडजुडिकेशन हमने पढ़ा है, आर्बिट्रेशन हमने पढ़ा है। अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, ये एक टाइप का रेजोल्यूशन है, है ना, तो ये कोई डिस्प्यूट सेटलमेंट मॉडल नहीं है, ये खुद में एक, अ, रेजोल्यूशन है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number C. And I hope आपको पता है कंसिलेशन क्या होता है, एडजुडिकेशन क्या है, आर्बिट्रेशन क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो, अ, टर्म्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और चांसेस है कि यहाँ से आपको क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं। तो प्लीज़ बच्चों इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर करना, मैंने अच्छे से आपको इस टॉपिक को क्लियर कराया हुआ है, ठीक है। चलिए next is question number 28। So which of the following bargaining is based on workers contribution to productivity. भाई क्वेश्चन में ही आंसर है, है ना। ऐसे क्वेश्चन देख के तो मन में लड्डू फूट जाते हैं कि मैम कितना अच्छा क्वेश्चन आप लोगों ने पूछ लिया। सो भाई प्रोडक्टिविटी के बेस पे जब वर्कर्स कंट्रीब्यूशन देखते हैं, यानी कि उसकी, अ, वर्कर्स की बार्गेनिंग देखते हैं कि इस तरह से वो बार्गेन कर रहा है अपनी प्रोडक्टिविटी के ऊपर, तो यहाँ पे आती है प्रोडक्टिविटी बार्गेनिंग। इसका एग्जाम्पल मैंने क्या बताया था, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर है। सपोज कीजिए आ, कुछ ऐसा टाइम चल रहा है, बुरा टाइम चल रहा है, ठीक है, और एम्प्लॉय को क्या कमांड मिली है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कीजिए, जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे हम उतना ज़्यादा आपको बोनस या फिर कुछ एक्स्ट्रा प्रोवाइड करेंगे। इस खुशी में एम्प्लॉयज़ बहुत प्रोडक्टिविटी के साथ, बहुत एंथुजियास्ट, एंथुजियास्टिक के साथ काम कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन लेकर आ रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है तो क्या हो रही है, प्रॉफिट भी ज़्यादा हो रहा है, सेल ज़्यादा हो रही है। तो ये है आपकी प्रोडक्टिव बार्गेनिंग, जहाँ पे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर इस चीज़ पे कंट्रीब्यूट करते हैं, इस चीज़ पे एग्री करते हैं कि ठीक है जो भी प्रोडक्शन हो रहा है उसमें हम अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे तो हम उसका वेजेस भी साथ-साथ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is question number 29, compulsory collective bargaining advocated by. Compulsory collective bargaining किसने एडवोकेट किया था ये टर्म? तो बच्चों ये आया था वीवी गिरी। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलते हैं और आपको कोई आइडिया नहीं है ना, छोड़ दो उस क्वेश्चन को। सच में क्यों कह रही हूँ मैं, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है, हमें अपने सही वाले क्वेश्चन पे फोकस करना है, गलत हो रहा है तो कोई बात नहीं, ठीक है। सो नेगेटिव मार्किंग अगर होती है तो आपको क्वेश्चन को छोड़ना है, नहीं तो मैंने आपको बोला है आप प्रॉबेबली ए को टिक कर दो या फिर ऐसे नाम को टिक कर दो जो आपने सुना हुआ है, ठीक है। तो वीवी गिरी, गिरी अप्रोच भी एक होती है, ठीक है। इंडस्ट्रीज में मैंने करवाई नहीं है आप लोगों को, क्योंकि ज़्यादातर वहाँ से कंसेप्ट ऐसे थे नहीं, बहुत डिटेल में हो जाता, नहीं तो इतना पोर्शन पूछा नहीं गया था। <coughs> तो गिरी अप्रोच भी है, अगर आप चाहें तो वो डिटेल में उसे पढ़ सकते हैं, आपको इजीली उसको वो टॉपिक भी कहीं ना कहीं मिल जाएगा, ठीक है। Next is question number 30। Assertion दिया है आपको और रीजन दिया है। कहा है industrial labour India has been migratory, यानी कि भारत में जो औद्योगिक श्रम है वो प्रवासी रहा है, मतलब कि आप इधर से उधर मूव करते हैं, इंडस्ट्रियल लेबर में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, जो कि बिल्कुल सही बात है। Next is driving force in migration comes almost entirely from one end of the channel, that is the village end. जहाँ पर एक चीज़ खत्म होती है वहीं से दूसरी चीज़ शुरू होती है, दैट इज बिल्कुल ट्रू है ना। सो, दोनों ही स्टेटमेंट कहीं ना कहीं अपने आप में ट्रू है। अगर आप ऑप्शन देखें तो ऑप्शन में कहीं पे भी रीजनिंग के बारे में नहीं पूछा है कि क्या ये इसको रीजन सेटिस्फाई करता है या नहीं करता है, तो हमें क्यों परेशान होना, हमें जो बोला है हम वो करेंगे, ठीक है। सो हमें सिर्फ ऑप्शन दिए कि क्या दोनों ऑप्शन करेक्ट हैं, बिल्कुल, A is right and R is also right, so option C would be your correct answer, ठीक है। यहाँ पे हमारे 30 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं, 20 क्वेश्चंस part-1 में थे और यहाँ पर 10 क्वेश्चंस अभी तक हमने इस Part-2 में कवर कर लिए, रिमेनिंग 10 क्वेश्चंस भी अभी हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो आई होप अभी तक हमने जो भी चीज़ समझी है वो आपको अच्छे से समझ आई है। तब तक आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, क्वेश्चन नंबर 30।
हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर 31 का आई होप आपको आंसर मिल गया है। ऐसा रिक्रूटमेंट कहाँ होता है जब आपको कंपलसरी बोला जाए कि ट्रेड यूनियन में घुसिए? भाई आपको बांध लिया है ना, मैंने इस एग्जाम्पल को यही बोला है कि आपको बांध लिया है कि अब आपको क्या करना है, आपको ट्रेड यूनियन से जुड़ना है और तभी हम आपको क्या करेंगे, एम्प्लॉयमेंट देंगे, ठीक है। तो आपको बांध लिया उन्होंने, तो ऐसे सिस्टम को, ऐसी शॉप को हम क्या कहते हैं, that is known as closed shop, ठीक है। समझ आया, क्लियर है यहाँ पे concept. Next is 32, 32 question कह रहा है the policy of tripartism on which the Indian industrial related systems rested has failed to yield the result, uh, desired results. जो ट्राइपार्टिज्म की पॉलिसी है, यानी कि तीन पार्टी की पॉलिसी है जिसपे इंडियन इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम काम करता है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं फेल हुआ है डिजायर्ड रिजल्ट्स निकालने के लिए। बिल्कुल सही है, अभी तक भी जो हम चाहते हैं वो रिजल्ट्स हमें कहीं ना कहीं प्रोवाइड नहीं हो रहे हैं ना। नेक्स्ट इज बिकॉज, अगर मैं बिकॉज लगाऊं, because the parties to the tripartite bodies have resorted to conflict measures and adjudication. क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि जो ट्राई पार्टीज बॉडी है कहीं ना कहीं वो फेल हो जा रही हैं जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं और जो एडुकेशन, एजुडिकेशन आ रहा है उसे सॉल्व करने में, ठीक है। सो इस तरीके से ये क्या है आपका ए बिल्कुल सही है और आर उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो जाएगा। सो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन नंबर 31 था, 30, ठीक है, clear. Next is question number 33। बोला है majority of industrial disputes are settled by which of the following machinery in India. ज़्यादातर कौन से इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट का सहारा लिया जाता है? तो ज़्यादातर कोशिश की जाती है कि आपस सहमति से ही चीज़ें क्या कर ली जाएँ, सॉल्व की जाएँ। सो आर्बिट्रेशन तो थर्ड पार्टी की ज़रूरत पड़ जाती है। एजुकेशन में भी आप क्या करते हैं, लास्ट ऑप्शन आपका होता है एडजुडिकेशन करने का। पहली प्रायोरिटी किसे दी जाती है, कंसिलेशन मशीनरी को दी जाती है कि दोनों पार्टीज जो हैं वो आपस में ही क्या कर लें, सलाह मशवरा कर लें, ठीक है। सो सुलह machinery, conciliation machinery. So option number A आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। ये मशीनरी वाले जो पॉइंट्स है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इन्हें अच्छे तरीके से कवर कीजिएगा। Next is question number 34, which of the following is not a subject matter of industrial relation. इनमें से कौन सा सब्जेक्ट मैटर नहीं है इंडस्ट्रियल रिलेशन का? तो देखिए, trade union and collective bargaining हमने पढ़ा, हमने स्ट्राइक्स एंड लॉकआउट के बारे में पढ़ा, हमने अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस देखी, हमने एम्प्लॉय कॉम्पोजिशन एंड वेलफेयर के बारे में कहीं पे भी बात नहीं करी है।
तो यहाँ पे आपका option number D correct answer हो जाएगा। मतलब Industrial रिलेशन का सब्जेक्ट मैटर क्या है जिसके बारे में Industrial रिलेशन ने बात नहीं करी। Industrial रिलेशन ने आपके ट्रेड यूनियन की बात करी है, कलेक्टिव बार्गेनिंग की बात करी है, ठीक है, जो स्ट्राइक्स हैं, जो लॉकआउट्स हैं उसके बारे में बात करी है, ट्रेड प्रैक्टिसेस जो हो रही है अनफेयर उसके बारे में, अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस है ना। बट एम्प्लॉय कंपोजिशन वेलफेयर ये तो कहीं ना कहीं कलेक्टिव बार्गेनिंग और ट्रेड यूनियन का ही पार्ट बन जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए इस चीज़ को अलग से कहीं पे भी हमने डिस्कस नहीं किया है। तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। आई एम रियली सॉरी अगर मैं मतलब अगर आपको कोई प्रॉब्लम मेरी तरफ से फेस करनी पड़ रही है, बिकॉज थोड़ा कोल्ड की वजह से दिक्कत आ रही है, बा, बा, बाकी सब ठीक है, चिंता मत कीजिए, ठीक है। चलिए next question is question number thirty five, which of the following combinations taken is bipartism in industrial relation. भाई Industrial रिलेशन की जब बात की जाए इनमें से कौन सा बाईपार्टिज्म है? बाईपार्टिज्म का क्या मतलब है? टू पार्टीज, ठीक है, टू पार्टीज। तो कौन कौन सी है? क्या गवर्नमेंट एंड लेबर है, क्या गवर्नमेंट एंड एम्प्लॉयर है, क्या लेबर एंड मैनेजमेंट है, क्या एम्प्लॉयर्स एंड कंज्यूमर्स है? भाई दो ही चीज़ें हैं, या तो एम्प्लॉय और या फिर एम्प्लॉय जो है वो लेबर का पार्ट होता है, एम्प्लॉयर जो है वो मैनेजमेंट का पार्ट। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लेबर एंड मैनेजमेंट। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एंड लेबर अधूरा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे तीन पार्टीज बेसिकली होती है ना, गवर्नमेंट एंड एम्प्लॉयर अधूरा हो जाएगा, फिर एम्प्लॉयर्स एंड कंज्यूमर्स अधूरा हो जाएगा। सो लेबर एंड मैनेजमेंट जो Industrial रिलेशन के पर्सपेक्टिव से बात करता है, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। So labour and management your correct answer, option number C. Next is union shop, close shop, preferential shop. ये मैंने आपको प्रीवियस ये क्वेश्चंस वाले टॉपिक में कराया हुआ है, ठीक है। सो ये क्या है? क्या ये यूनियन सिक्योरिटी मेजर्स हैं, क्या ये इंडस्ट्रियल एक्शंस हैं, क्या ये ऑर्गेनाइजेशन सिक्योरिटी मेजर्स हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबव है? भाई ऑल ऑफ द अबव तो नहीं हो सकता है ना, अलग अलग चीज़ों के बारे में बात। तो ये बच्चों यूनियन को यूनियन से मैच कर दो। यूनियन सिक्योरिटी मेजर्स हैं, यानी कि यूनियन की सिक्योरिटी के लिए क्या क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं, कैसे आप उन्हें प्रोटेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो union shop, close shop, preferential shop, ये क्या है आपके यूनियन सिक्योरिटी मेजर्स हैं। सो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा for the question number thirty six. Now the next question is thirty seven. So the first Indian trade uh, union led by women. Women ने जो first Indian trade union first time lead lead की थी, तो sorry the first Indian trade women, the first Indian trade union lead by the women. तो पहली ट्रेड यूनियन जिसे वुमेन ने लीड किया था वो कौन सी थी?
तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर एच एम एस। अब आपके लिए यहाँ पे एक छोटा सा होमवर्क है, वो क्या है कि जो जितनी भी फुल फॉर्म्स दी हैं, मतलब जितनी भी शॉर्ट फॉर्म्स दी हैं एक्चुअली, आपको इनकी फुल फॉर्म्स नोट डाउन करनी है, ठीक है, डेट्स नोट डाउन करनी है और क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें आपको इसके बारे में पता कर पता चली हैं। गूगल पे जाइएगा, थोड़ा सा सर्च कीजिएगा, टाइप कीजिएगा, आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी, पढ़िएगा उन्हें। इससे क्या होगा ना, आपका ही नॉलेज इन्हांस होगा, आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलेगी। मैं तो आपको बता दूंगी लेकिन मैं नहीं बताऊंगी, ठीक है। आपको यहाँ पे खुद से ही क्या करना है, इसको सर्च करना है, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें सर्च कीजिए। I N T U C का क्वेश्चन भी हमने किया था पिछले लेक्चर में ना, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, एक बार इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हो सकता है कि नेक्स्ट एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो प्लीज़ कुछ चीज़ छोड़िए मत, जो दिखता जा रहा है यहाँ पर आपको जो प्रोवाइड किया जा रहा है उसे अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight question. India ratified ILO Convention number forty one forty four on tripartite consultation among government, employers, workers representative. कौन से ईयर में इंडिया ने रेटिफाई किया था आईएलओ कन्वेंशन नंबर 144? आपको याद होगा एट कन्वेंशन में से आ, इंडिया ने फाइव को सेलेक्ट किया था, तीन रह गई थी ना। उसमें से क्या कहते हैं आ, जो ये वाली कन्वेंशन थी one forty four tripartite consultation among government, employers and workers representative, तो कौन से ईयर में इंडिया ने इसको रेटिफाई किया था? 1968, 1958, 78 या फिर 19 1988? तो बताइए। तो देखिए मैं आपको एक हिंट दूं, देखो नाइन्टीज में कहीं है, यहाँ पे एट है, यहाँ पे फिल कर लो, क्या आएगा, सिक्स आएगा, फाइव आएगा, सेवन आएगा या एट आएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे फिल कर देती हूँ। ये है 1978। सो 1978 में क्या हुआ था, 1978 में इंडिया ने International Labour Organisation convention number 144 को रेटिफाई किया था, ठीक है, क्लियर है। Now the next question is 39। The first to introduce the term collective bargaining. First time collective bargaining term को इंट्रोड्यूस किया था किसने भाई? सिडनी एंड बीट्रिस वेब ने अपनी बुक में इस टर्म को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया था और वहीं से कलेक्टिव बार्गेनिंग का कंसेप्ट लिया गया है। मैंने कहा है ना, इंडस्ट्रियल रिलेशन कहीं ना कहीं यूके के ऊपर डिपेंड है, यूके मतलब यूके की जो इंडस्ट्रियल रिलेशंस है वहाँ से लिया गया है इस कंसेप्ट को, तो कहीं ना कहीं वहाँ के टर्म्स या वहाँ के जो ऑथर्स हैं उन्हीं के नाम आपको देखने को मिलेंगे। इंडियन नाम कितने कम देखने को मिलेंगे, है ना। सो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बाहर से ही हम चीज़ों को सीखते हैं, दूसरी कंट्रीज़ को देखकर ही हम चीज़ें सीखते हैं, ठीक है। So first time collective bargaining का जो कंसेप्ट था वो किसने इंट्रोड्यूस किया था? सिडनी एंड वेब ने इंट्रोड्यूस किया था अपनी बुक, ठीक है। बुक का नाम क्या था, कौन सी ईयर में आई थी, ये सब चीज़ें अब आपको रिवाइज करने का टाइम है। अब आप इसको रिवाइज करेंगे, कौन सी बुक थी, कौन सा ईयर था, ठीक है, ये सब चीज़ें। Now the last question of this session and this unit that find the machinery which is not a method of settlement of industrial dispute. इनमें से कौन सा मेथड नहीं है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को सेटल uh, करने का? तो देखिए, consultation, works committee, conciliation and adjudication. यहाँ पर आपको पता है कौन सा इसमें मेथड नहीं है और कौन सा है। सारे के सारे हमने पढ़े हैं, बस एक ऐसा होगा जो हमने नहीं पढ़ा है ना भाई। एडजुडिकेशन जो आपने पढ़ा है लास्ट स्टेप होता है, कंसलेशन जो फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाती है कि ये स्टार्ट करते हैं। वर्क्स कमेटी, जब मैंने आपको सिक्स फॉर्म्स बताई थी उसमें बताया था वर्क्स कमेटी एक स्टेप होता है। कंसल्टेशन का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ परामर्श लेना, है ना, यानी कि एडवाइस लेना, सलाह लेना, है ना। सो कंसल्टेशन एक मेथड नहीं है, ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक हो सकता है, एक मेथड नहीं है। ओके, सो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी कंप्लीट होता है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी के साथ हमारा इंडस्ट्रियल रिलेशन यूनिट कंप्लीट होता है और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये लेक्चर्स पसंद आए हैं, अच्छे से आप लोग इसे पढ़ेंगे, जितना मुझसे हो सकता था मैंने किया है, ठीक है। एंड आई होप आप सेटिस्फाई होंगे इस चीज़ से, एंड ट्रस्ट मी जितना भी आपने पढ़ा है that is more than sufficient, ठीक है। आपको जो भी MCQS में नई चीज़ें दिखी हैं, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ उसके भी नोट्स बनाइए, उसके नोट्स प्रिपेयर कीजिए, थोड़ा गूगल सर्च कीजिए, इससे आपका नॉलेज इन्हेंस होगा, आपको ज़्यादा चीज़ें समझ आएंगी। और अगर बाई चांस वहाँ से एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए गए तो आपके वहाँ से नंबर पक्के हैं, ठीक है। सो ये था हमारा इंडस्ट्रियल रिलेशन यूनिट और ये आज कंप्लीट हो चुका है। मैंने कोशिश की है टाइम से कंप्लीट कराने की, एग्जाम से पहले, इवन वन वीक पहले आज हमारा ये लेक्चर जो है कंप्लीट हो रहा है, यूनिट कंप्लीट हो रही है। सो, बहुत खुशी हो रही है और उम्मीद करती हूँ कि आपको भी बहुत अच्छा फील हो रहा है। तो आपके एग्जाम्स के लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है। अच्छे से पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए, अपना ध्यान रखिए। मैं मिलूंगी किसी नई यूनिट में या फिर किसी नए टॉपिक के साथ या किसी MCQ सेशन में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। Bye bye students, take care.